हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप गूगल पे यूज करते हैं और आपको गूगल पे में कुछ इस तरीके की जो प्रॉब्लम है देखने को मिल रही है, तो इस तरह की जो प्रॉब्लम है आप किस तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। कहने का मतलब है आप पैसे भेज भी सकते हैं, पैसे आप यहाँ पर ले भी सकते हैं, ठीक है। तो चलिए इस वीडियो में आपको बिल्कुल लाइव दिखाने वाला हूँ। चैनल पर ना है चैनल को सब्सक्राइब कर दें और आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है वीडियो को एक प्यारा सा लाइक जरूर कर दें। और आपको मैं इस वीडियो में जो कि सबसे ज़्यादा फास्ट है इंडिया का ट्रांजैक्शन जो कि पैसे को लेकर, ठीक है, जहाँ बहुत ही जल्दी आपके ट्रांजैक्शन कर देगा और इसी के साथ में आपको पिन भी डालने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो ऐसे ऐसे मैं आपको इस वीडियो में जो कि ट्रिक बताने वाला हूँ। तो दोस्तों अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को कर दीजिएगा लाइक, क्योंकि वीडियो बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। तो हम अभी आपको यहाँ से बैक करते हैं। बैक करने के बाद आपको मैं चलिए यहाँ पर सिंपली क्लिक करता हूँ। मैं अपना यहाँ पर यूपीआई पिन डाल देता हूँ। डालने के बाद मैं यहाँ पर यस पर सिंपली क्लिक करता हूँ। तो आप देख पा रहे हैं कुछ आपके सामने इस तरीके से यहाँ पर आ रहा है, जैसे कि योर बैंक इज अनअवेलेबल, ठीक है। तो कहने का मतलब है जो आपका अकाउंट है वो यहाँ पर अनअवेलेबल दिखा रहा है, फिर आपको यहाँ पर सर्वर प्रॉब्लम दिखा रहा है, ठीक है। तो इस तरीके की यहाँ पर जो प्रॉब्लम आ रही है वो क्यों आ रही है कि फ़ोन में कुछ इस तरीके की प्रॉब्लम आ रही है गूगल पे में, तो इस तरीके की प्रॉब्लम को आप किस तरीके से सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले आपको करना क्या है, आपको जाना है प्ले स्टोर में, ठीक है। आपको प्ले स्टोर में लिखना है गूगल पे, ठीक है। तो चलिए मैं यहाँ पर लिख देता हूँ गूगल पे। आपको ये चेक कर लेना है कि इसका कोई अपडेट तो नहीं आया। अपडेट आया है तो सिंपली आपको यहाँ पर क्लिक करना है और ये अपडेट को यहाँ पर अपडेट कर देना है, ठीक है। तो चलिए हमारा यहाँ पर अपडेट हो रहा है, 10 एम बी का यहाँ पर अपडेट आया हुआ है, जो कि आप यहाँ पर लाइव देख पा रहे हैं, ठीक है। तो जैसे ही हमारा यहाँ पर ये अपडेट हो जाएगा, पूरी तरीके से कंप्लीट हो जाएगा, तो आपको यहाँ पर करना क्या है, आपको यहाँ पर जैसे कि मैं यहाँ से इसे सिंपली कट कर देता हूँ। कट करने के बाद हमें गूगल पे को यहाँ पर ओपन करना है, ठीक है। गूगल पे को हम सिंपली ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद में हम यहाँ पर अपना बैलेंस चेक करेंगे। फिर यहाँ पर ये फिर भी इसी तरीके की प्रॉब्लम देखने को आपको मिलेगी, ठीक है। चलिए मैं यहाँ पर अपना यूपीआई पिन डाल देता हूँ। मैंने यहाँ पर अपना यूपीआई पिन डाल दिया है और हम यस पर सिंपली क्लिक करते हैं। लोग कहते हैं कि जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाती है, ठीक है। जैसे कि इस तरीके से आप यहाँ पर सिंपली प्रेस करेंगे एप्लीकेशन इन्फो, इस पर आप सिंपली क्लिक करेंगे। अपने गूगल पे का यहाँ पर आपको डाटा क्लियर कर देना है इस तरीके से, जैसे कि हमने डाटा क्लियर कर दिया है। अब ये बिल्कुल न्यू तरीके से यहाँ पर ओपन होगा, न्यू तरीके से आपको यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करना है, ठीक है। तो चलिए मैं अपने मोबाइल नंबर से यहाँ पर रजिस्ट्रेशन कर लेता हूँ। तो इस तरीके से हम अपने मोबाइल से यहाँ पर रजिस्ट्रेशन कर लेंगे। उसके बाद में हम यहाँ पर एक एक करके अपने bank account यहाँ पर एक्टिव कर लेंगे, जैसे कि एक्टिव माई अकाउंट, परमिशंस को अलाउ कर देंगे, अलाउ कर देंगे। तो इस तरीके से आपको एक एक करके यहाँ पर अपने bank account को यहाँ पर वेरीफाई कर लेना है। जैसे कि हमारा वेरीफाई यहाँ पर हो चुका है, ठीक है। और हम यहाँ से बैक करेंगे, फिर बैक करेंगे और हम गूगल पे को सिंपली ओपन करेंगे। यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि आप सिक्योरिटी के लिए यहाँ पर अपना पिन सेट करना चाहते हैं, करना चाहते हैं तो कर सकते हैं लॉक, वरना आप नॉट नाउ पे सिंपली क्लिक कर देंगे। इसी प्रकार मैं यहाँ पर दूसरा भी bank account यहाँ पर एक्टिव जाने की यहाँ पर अपना वेरीफाई कर लेता हूँ गूगल पे में, ठीक है। जैसे कि अभी आप यहाँ पर देख पा रहे हैं एक्टिव bank account, ठीक है, तो ये भी वेरीफाई हो गया है। उसके बाद में हम यहाँ से सिंपली बैक करेंगे। मैं आपको यहाँ पर जो सीधी सी बात बताने वाला हूँ जो कि यूट्यूब पर अभी तक किसी ने नहीं बताई होगी, ठीक है। अगर यहाँ पर बता दूं गूगल पे में प्रॉब्लम चलती होगी तो वो भी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। अगर गूगल पे में यहाँ पर प्रॉब्लम नहीं चल रही है, जो कि बैंक सर्वर को लेकर यहाँ पर प्रॉब्लम चल रही है, तो आप किस तरीके से चेक कर सकते हैं, ठीक है। सबसे पहले तो अगर आपके दो bank account है तो आप दोनों bank account को यहाँ पर बैलेंस चेक करके देख सकते हैं। चलिए मैं आपको यहाँ पर चेक करके दिखाता हूँ। डाल दिया है यस पर मैं सिंपली क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद में कहने का मतलब है यानी कि गूगल पे में किसी भी प्रकार की दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब मैं यहाँ पर आपको दूसरा bank account अपना चेक करके दिखाता हूँ। दिया है यस पर हम सिंपली क्लिक कर देते हैं, ठीक है। तो आपको कुछ इस तरीके की प्रॉब्लम देखने को मिल रही है, ठीक है। या फिर हो सकता है आपको किसी अन्य प्रकार की भी यहाँ पर प्रॉब्लम देखने को मिलती हो, ठीक है। तो इसके लिए आपको डायरेक्ट चेक किस तरीके से करना है कि हाँ हमारी जो बैंक है वहीं पर ही सर्वर व्यस्त है, या फिर आपको यहाँ पर जो प्रॉब्लम होगी वो देखने को मिल जाएगी, ठीक है। आपको करना क्या है, सिंपली आपको यहाँ पर मिल जाएगा सेल्फ ट्रांजैक्शन, ठीक है। इस पर आप सिंपली क्लिक करेंगे, सेल्फ ट्रांजैक्शन मोड पे सिंपली क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर डायरेक्ट देखने को मिल जाएगा, ठीक है, जो कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये बता रहा है आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है टेम्परेरीली अनअवेलेबल, ठीक है। तो कहने का मतलब है जो आपका अकाउंट है वो अभी यहाँ पर पैसे ट्रांसफर करने को लेकर या फिर आप अपना खाते को यूज करने के लेकर यहाँ पर अभी आप यहाँ पर नहीं कर सकते हैं, ठीक है। कहने का मतलब है जो ये इस तरह की प्रॉब्लम तब देखने को हमें मिलती है जब बैंक के जो वेबसाइट है उस पर ज़्यादा ही लेन देन होता है, ज़्यादा ही उसके सर्वर व्यस्त हो जाते हैं, ठीक है, तब आपको इस तरीके के एरर और आपको इस तरीके की प्रॉब्लम देखने को मिलती है। तो इससे ये सीधे साफ जाहिर होता है कि आपके जो गूगल पे अकाउंट है यानी कि उसमें किसी भी प्रकार की दिक्कत नहीं है, ठीक है। कहने का मतलब है ये बैंक की ही तरफ से दिक्कत है, तो आपको कुछ समय तक आपको यहाँ पर इंतजार कर लेना है और आपकी जो प्रॉब्लम है फिर उसके बाद में सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। मैंने आपको यहाँ पर दोनों ही अकाउंट का अपना बैलेंस चेक करके दिखाया है और प्रॉब्लम है वो आप किस तरीके से पकड़ सकते हैं वो भी मैंने यहाँ पर आपको बताया है। तो दोस्तों वीडियो अगर आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नया है चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।